नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, गन्ना वैरायटी जीरो दो सौ अड़तीस एक ऐसी वैरायटी है जिसमें आप यूरिया का प्रयोग बिना सोचे समझे नहीं कर सकते। और काफ़ी किसान ऐसे हैं कि उन्होंने तो यूरिया लगाना ही छोड़ दिया है, यूरिया बहुत ही कम मात्रा में लगाते हैं, उनको भय बना रहता है कि कहीं यूरिया का प्रयोग ज़्यादा करने से हमारी गन्ना वैरायटी में इसमें रोग न आ जाएँ और इसी डर के कारण वे काफ़ी जोखिम उठाते हैं और उसमें वो डीएपी, एनपीके का खुले दिल से इस्तेमाल करना चालू कर दिया है और इसके लिए उनका काफ़ी पैसा खर्च भी होता है, लेकिन वो उसकी परवाह नहीं करते। उनके मानना है कि यूरिया को गोली मारो, हम तो इसमें डीएपी और एनपीके का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि हमें झंझट में बढ़ना ही नहीं है। यदि हम इसमें इस्तेमाल यूरिया करते हैं तो हो सकता है उनका तजर्बा भी ऐसा रहा हो कि यूरिया का इस्तेमाल करने से उनकी जो गन्ना पौधा या पेड़ी उन्होंने लगाई है उसमें बीमारी ज़्यादा आ गई हो, तो उन्होंने अपने अनुभव के आधार पर ऐसा मान लिया है कि यूरिया का प्रयोग ज़्यादा करने से इसमें बीमारियाँ ज़्यादा आती हैं, जबकि डीएपी या एनपीके का इस्तेमाल हम करते हैं तो हमारे गन्ना पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होती है, उस पर कलर भी अच्छा आता है और उसमें बीमारी भी नहीं लगती, भले ही खर्चा कुछ ज़्यादा हो जाए। लेकिन किसान भाइयों, मैं आपको इस खर्चे से बचाने वाला हूँ। मैं आज की वीडियो में जो आपको जानकारी दूंगा तो आप मेरे आधार पर जो मैं एक मात्रा, एक निश्चित मात्रा इसकी किस किस तरीके से इसका इस्तेमाल आपको करना है यूरिया का, जो मेरे बताए हुए आप हिसाब से चलोगे तो यूरिया आप कितना भी लगाते चले जाइए, आपकी गन्ना फसल में 100% यूरिया की वजह से, कम से कम यूरिया की वजह से उसमें कोई भी रोग नहीं लगेगा और इस बात को आप भी मानेंगे। किसान भाइयों, आज की वीडियो में मैं इसी की जानकारी देने वाला हूं ताकि यूरिया से लगने वाली बीमारियों का झंझट ही ख़त्म हो जाए। और मेरे प्यारे किसान भाइयों, यदि अभी तक आपने हमारे A4 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को किसान भाइयों में भी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों का भला हो सके। तो चलिए किसान भाइयों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। किसान भाइयों, मैं आपको पहले यूरिया गन्ना पौधे में बता रहा हूं और इसकी मात्रा बताऊंगा, साथ ही किस टाइम इसका यदि आप इस्तेमाल करोगे तो आपके गन्ना पौधों में इसका 100% रिजल्ट आएगा और आपकी गन्ना फसल में कोई भी कीट नहीं लगेंगे। तो आप एक चीज़ गांठ मार लीजिए कि जब भी आपका गन्ना पौधे का जमा हो और सबसे पहले जो आप पानी लगाएंगे उस टाइम से लेकर के जुलाई की शुरुआत तक जितने भी आपको गन्ना पौधा में पानी लगाने हैं, यानी कि जीरो दो सौ अड़तीस वैरायटी में आपको पानी जितने भी लगाने हैं, सभी पानी पर 25 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से आप यूरिया लगाते चले जाइए, आपके गन्ना पौधा में बीमारी नहीं लगेगी। बीमारी तब लगती है जब इसका इस्तेमाल हम मात्रा में ज़्यादा कर देते हैं, यानी कि 50 केजी आप प्रति एकड़ के हिसाब से लगाएंगे, भले ही चाहे आप दो खाद लगाएँ या तीन खाद लगाएँ तो भी बीमारियाँ आ जाती हैं, क्योंकि मात्रा में वो ज़्यादा हो जाता है। जब हम मात्रा में कम यूरिया रखते हैं तो भले ही हम सात दिन या दस दिन बाद लगातार यूरिया लगाते रहें, उसमें बीमारी नहीं आएगी, ये बात आप समझ लीजिए, क्योंकि मात्रा में वो कम हो जाता है। तो यूरिया जब उसमें नाइट्रोजन हमारे जो गन्ना वैरायटी है जीरो दो सौ अड़तीस उसको मिलती है तो मात्रा में कम मिलती है, लेकिन वो लगातार कंटिन्यू मिलती चली जाती है, तो उसमें जो बढ़वार है, उस पर जो कलर है वो भी आता चला जाता है। जुलाई का जो फर्स्ट वीक होता है उसमें बारिश आ जाती है, वातावरण में नमी हो जाती है, तब भी बीमारी लगने का खतरा बन जाता है, तो तब यूरिया का प्रयोग आपको नहीं करना है। लेकिन जुलाई के प्रथम वीक तक आप धड़ाधड़ यूरिया का प्रयोग चले करते चले जाइए, कुछ नहीं बिगड़ेगा। दूसरा चीज़ ये है कि आप शाम के टाइम यूरिया लगाओगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। भले ही चाहे उसमें नमी हो या सूखा हो, यदि सूखा भी है तो उसमें आप 25 केजी के हिसाब से यूरिया लगाइए। शाम के टाइम उसमें लगा देते हैं तो रात को पानी दे दीजिए, अगले दिन भी पानी दे दीजिए, तो बहुत ही अच्छा गजब का शानदार रिजल्ट आएगा। पैर चिपकते समय भी आप यूरिया का इस्तेमाल कर सकते हैं तो भी गजब का रिजल्ट आएगा। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।